मित्रों, एक पुरुष अपने जीवन में जीवित रहते हुए जो भी गलत कर्म करता है उसे मृत्यु के बाद नरक में बहुत ही भयानक सजाएं मिलती है। लेकिन एक स्त्री जो अपने पति की सेवा नहीं करती, झूठ बोलती है, गैर पुरुषों के साथ नाजायज संबंध बनाती है तथा अपने पति को धोखा देती है, ऐसी स्त्री को मृत्यु के बाद नरक में कोई सजा मिलती है या उनके लिए सब माफ है? चलिए जानते हैं हमारी आज की इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। पहला, तमिश्रम। garud puran के अनुसार यह सजा ऐसी पत्नियों को दी जाती है जो अपने पति का इस्तेमाल करती हैं और तब तक ही अपने पति के साथ रहती हैं जब तक उसके पास धन है, और धन समाप्त होते ही उसे छोड़ देती है। तो ऐसी पापी आत्मा को नरक में गर्म खंबे से लटकाकर तेज तलवार वाले चाकू से मारा जाता है। दूसरा, असीता पत्रम। अपने कर्तव्य से भागने वाली पत्नियों के लिए नरक की यह बेहद निर्मम सजाएं हैं। अर्थात जो पत्नी अपने पति को धोखा देती है, दहेज के झूठे आरोप में अपने पति को फंसाती है, ऐसी स्त्रियों को कई जन्मों तक चक्रवाक पक्षी बनकर रहना पड़ता है तथा ऐसी पापी आत्मा को मृत्यु के पश्चात नरक में उसके शरीर को एक नुकीले धार वाले चाकू से छीला जाता है और यह सजा तब तक चलती है जब तक कि वह बेहोश ना हो जाए। आगे भगवान श्री कृष्ण गरुड़ से कहते हैं कि जब कोई स्त्री किसी पुरुष से उसकी इच्छा के खिलाफ संबंध बनाने की कोशिश करती है या उन्हें संभोग के लिए उत्तेजित करती है, तो ऐसी पापी आत्मा को मृत्यु के बाद मूत्र, रक्त, बलगम, जहरीले कीड़े और जानवरों के बीच सजा देने के लिए छोड़ दिया जाता है। इसके अलावा जो पत्नी अपने पति की हत्या करती है या करवाती है तो उसे नरक में खून की नदी में फेंक दिया जाता है। तो दोस्तों, इससे हमें यह पता चलता है कि अगर पति गलत कर्म करता है तो उसको उसकी सजा अवश्य मिलती है, लेकिन अगर एक पत्नी गलत कर्म करती है तो उसको भी उसकी सजाएं मिलती ही हैं। तो मित्रों, अब दीजिए हमें इजाजत। आशा करता हूं कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी।